नमस्कार दोस्तों, pahadi ayurvedic में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आप लोगों के सामने एक ऐसा चमत्कारी जड़ी बूटी का पौधा लेकर आया हूँ, जिसके फ़ायदे सुनकर आप हैरान रह जाओगे। दोस्तों, देखने में तो यह जड़ी बूटी बहुत ही छोटा है, लेकिन इसके फ़ायदे बहुत बड़े बड़े हैं। तो हाँ दोस्तों, देख लीजिए, पहचान लीजिए, इस जड़ी बूटी को जंगली कांदा कहते हैं, जंगली प्याज कहते हैं। या जंगली प्याज हमारे शरीर के अनेकों प्रकार की बीमारियों को जड़ से नष्ट करने का काम करता है। तो दोस्तों, आज मैं इसी जंगली प्याज के एक एक फायदों के बारे में विस्तार तरीके से आपको बताऊंगा, लेकिन फ़ायदे जानने से पहले आप इसे देखकर ठीक से पहचान लीजिए। और इसके पत्ते लंबे लंबे होते हैं, वह पत्ते भी आप देख लीजिए। दोस्तों, यह जंगली प्याज का पौधा करीबन डेढ़ फुट से लेकर दो या तीन फुट तक बड़ा से बड़ा होता है। और जब हम इस पौधे को उखाड़ेंगे तो इसके नीचे निकलता है कांदा, प्याज। उसी कांदे, उसी प्याज को बीमारियों में उपयोग किया जाता है। अब कौन कौन सी बीमारी में किस तरह से जंगली प्याज के कांदे का उपयोग करना है, इस्तेमाल करना है, वह मैं बताता हूँ, आप ध्यानपूर्वक सुनिए। तो हाँ दोस्तों, अगर किसी के जोड़ जोड़ में या हाथ पैर में दर्द होता हो या फिर घुटनों में दर्द होता हो तो आप इस जंगली प्याज के कंद को निकाल कर, तो हाँ दोस्तों, मैं इस जंगली प्याज के पहला फ़ायदा आपको यह बताऊंगा कि अगर किसी का हाथ पैर में दर्द होता हो या घुटनों में दर्द होता हो, जोड़ जोड़ में दर्द होता हो, तो आप इस जंगली प्याज को आग में भून कर, मिक्सर में पीस कर या फिर सिल पत्थर में पीस कर इसका रस निकाल लीजिए। 20 एम एल रस निकाल लीजिए। उस 20 एम एल रस में 20 एम एल शहद मिलाकर दिन में दो बार सेवन करें और ऊपर से कम से कम 500 एम एल दूध पिएं लगातार चार पाँच दिनों तक, तो हाथ पैर के दर्द से आराम मिलेगा। अब दूसरा फायदा यह है कि अगर किसी घुटनों में दर्द होता है, सूजन है, तो आप इस जंगली प्याज को पीसकर इसका पेस्ट बना लीजिए। करीबन 100 ग्राम तक प्याज पीस लीजिए। उस 100 ग्राम प्याज में एक चम्मच सेंधा नमक, एक चम्मच हल्दी और दो चम्मच सरसों का तेल और करीबन पाँच ग्राम चूना डालकर आग में पकाइए किसी बर्तन में। पकाने के बाद जो पेस्ट बनेगा उस पेस्ट को आप घुटने के सूजन के ऊपर लेप कीजिए, यानी जहाँ पर दर्द होता हो उस जगह पे लगाइए तो दर्द से आराम मिलेगा। और लगाने के बाद किसी चीज़ से बांध दीजिएगा, पान का पत्ता रख कर। ऐसे इस जंगली प्याज के पेस्ट को गर्मा कर दर्द सूजन पर डायरेक्ट भी आप रख सकते हैं, आपको आराम मिलेगा। दोस्तों, इस जंगली प्याज को पीस कर इसका रस निकाल लीजिए करीबन 200 एम एल तक, और 200 एम एल प्याज के रस में 500 ग्राम शहद मिलाकर रख लीजिए और सुबह शाम दो दो चम्मच सेवन कीजिए और ऊपर से दूध पीजिए। शरीर का बल बढ़ेगा, ताकत बढ़ेगा, वीर गाढ़ा होगा, कैल्शियम गाढ़ा होगा, शरीर का स्टेमिना पावर बढ़ेगा।
अगर कोई पुरुष है, धातु रोग से पीड़ित है तो वह प्याज के रस में शहद मिलाकर दो दो चम्मच सुबह शाम रेगुलर कम से कम एक महीने तक सेवन करे तो उसका धातु रोग ठीक हो जाएगा। और अगर कोई स्त्री है, लिकोरिया रोग से पीड़ित है तो वह भी प्याज के रस में शहद मिलाकर सेवन करे लगातार महीना, एक महीना, दो महीना तो उसका लिकोरिया रोग ठीक हो जाएगा। दोस्तों, अगर आंखों के अंदर जलन है, सूजन है तो आप इस प्याज के रस को निकालकर आंखों में काजल की तरह लगाते हैं तो आपके आंखों का रोग ठीक होगा। दोस्तों, यह जंगली प्याज लू लगने से बचाता है और बंद मुंह के फोड़े को भी फोड़ने का काम करता है यह जंगली प्याज। दोस्तों, अगर किसी का बाल झड़ता है, उड़ता है तो आप इस जंगली प्याज को पीस कर इसका रस निकालकर बालों के जड़ में अगर मसाज करते हैं तो बालों का झड़ना, उड़ना रुक जाएगा। तो इस तरह से दोस्तों, यह जंगली प्याज चोट, मोच, जख्म को ठीक करने के लिए, घाव को सुखाने के लिए बड़ा ही उपयोगी है। दोस्तों, यह जंगली प्याज पाचन शक्ति को बढ़ाता है, खाया पिया तुरंत तुरंत हजम करा देता है। पेट रोग को ठीक करने का काम करता है यह जंगली प्याज का रस। दोस्तों, आप इस जंगली प्याज के कांदे को सरसों के तेल में पकाकर दर्द के ऊपर मसाज करने के लिए तेल भी बना सकते हैं, जो कि आपको हमेशा काम आएगा। चाहे कैसा भी दर्द हो, चोट मोच का हो, कमर में हो, टूनियों में हो, कंधे में हो, हर प्रकार के दर्द पे आप इस जंगली प्याज के रस में पकाया हुआ तेल उपयोग कर सकते हैं, आपको फ़ायदा होगा। दोस्तों, अगर सीने में जमा कफ हो तो उस कफ को साफ करने के लिए आप जंगली प्याज को आग में भून कर और थोड़ा थोड़ा करके उसे चबा चबा कर खाए तो कफ साफ होगा। तो इस तरह से दोस्तों, यह जंगली प्याज आयुर्वेदिक औषधि गुणों से भरा हुआ है। जो लोग इसे नहीं देखें, नहीं जानते, नहीं पहचानते तो पहचान लीजिए और इसका ज़रूरत में उपयोग कीजिए। तो चलो दोस्तों, इस महत्वपूर्ण जानकारी को अब हम यहीं समाप्त करते हैं। अगर हमारी जानकारी लाभदायक हो, फ़ायदेमंद हो तो हमारे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। नमस्कार दोस्तों, pahadi ayurvedic.